हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज़ भी बहुत अच्छी चल रही होंगी। और साथ में ये भी उम्मीद करते हैं कि आपने जो इससे पहले हमने फर्स्ट लेक्चर अपलोड किया था partnership चैप्टर फर्स्ट का पार्ट फर्स्ट, वो आपने अच्छे से देख लिया होगा। आज हम बात कर रहे हैं partnership के फर्स्ट चैप्टर यानी कि जो था हमारा फंडामेंटल ऑफ partnership या बेसिक्स ऑफ partnership, उसका ये आपका पार्ट टू होने वाला है। That means chapter one का पार्ट टू आज हम आपके सामने लेकर आए हैं बच्चों। तो अभी तक हमने आपसे part वन के बारे में डिस्कशन किया था। अगर आपने part वन देख लिया है तो बहुत अच्छा किया, अब आपके लिए दूसरा पार्ट रेडी है। लेकिन अगर आपने part वन बच्चों नहीं देखा है तो आप सबसे पहले जाके part वन को देखकर आइए। मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे देता हूं, वहां पर जाकर आप उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा या फिर आई बटन में आपको वो लिंक मिल जाएगा। पहले आप part वन देखें, उसके बाद ही पार्ट टू को स्टार्ट करें। सीक्वेंस बाय सीक्वेंस तरीके से हम क्लास रखते हैं और आगे इसको फॉलो करेंगे और इस क्रोनोलॉजी को आपसे उम्मीद करेंगे कि आप इसको फॉलो करेंगे और इसको आप एज it is use करेंगे या एज it is ही आप पढ़ेंगे जैसा हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं। नो डाउट अगर आप हमारी बातें मानेंगे तो आपके नंबर बहुत अच्छे आने वाले हैं। तो इस क्लास में, इस वीडियो में मैं आपको क्या कराने वाला हूं, आज मैं आपको partnership डीड के बारे में कवरेज बताऊंगा। partnership डीड होगी तो क्या करेंगे, अगर partnership डीड पार्टनर्स ने नहीं बनाई है तो हम क्या करते हैं, साथ में partnership डीड होने के क्या क्या फायदे होते हैं, और लास्ट में बात करेंगे कुछ केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस की जो इससे रिलेटेड बोर्ड में प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं, उसमें टेन ईयर्स के क्वेश्चन इंक्लूडेड होंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों आज हम आपसे बात करेंगे partnership डीड के बारे में। partnership डीड की ये partnership डीड होती क्या है। देखिए बच्चों, क्योंकि partnership में एक से ज्यादा लोगों का इन्वॉल्वमेंट है। अब एक से ज्यादा लोगों का अगर इन्वॉल्वमेंट है तो इस बात के चांसेस बहुत ज्यादा होंगे कि कल को डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल मान लेते हैं ए और बी ने कोई डिसाइड किया, कुछ टर्म एंड कंडीशन रखी और कल को उनमें से कोई एक झूठ बोलने लग गया, या ये मान लेते हैं एक ने दूसरे से जो टर्म एंड कंडीशन डिसाइड की थी वो आपस में भूल गए, जिसकी वजह से उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, उनके बीच में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए, इस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए हम एक सिचुएशन क्रिएट कर लेते हैं, हम एक डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लेते हैं जिसको बोलते हैं partnership डीड। तो बेसिकली partnership डीड होती क्या है बेटा? partnership डीड जो है आपका एक डॉक्यूमेंट है। सर ये कैसा डॉक्यूमेंट है बेटा? ये वो डॉक्यूमेंट है जिसमें टर्म एंड कंडीशंस होती हैं, term and conditions of रिलेटेड टू बिजनेस, ठीक, रिलेटेड टू बिजनेस यानी कि बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन होती हैं। सर ये टर्म एंड कंडीशन जो होंगी किस तरीके की होंगी बेटा? ये मे बी ओरल हो सकती हैं या may be in written form, ये राइटिंग में भी हो सकती हैं या ये ओरल भी हो सकती हैं। क्या partnership डीड को बनाना कंपलसरी है? ना ना, इस partnership डीड को बनाना ऑप्शनल है, ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है। यानी कि आप partnership डीड जो बना रहे हैं, इस partnership को डीड को बनाना बच्चों ऑप्शनल है, not compulsory. इसको बनाना not compulsory, इसको बनाना कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। और ये वाली बात कभी कभी वो एम सी क्यू या ट्रू फॉल्स में पूछ लेता है कि क्या partnership डीड को बनाना कंपलसरी है, तो हम बोलेंगे कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। partnership डीड कैसी होती है? ओरल हो सकती है या फिर रिटन फॉर्म में भी हो सकती है। partnership डीड में होता क्या है? partnership डीड में हम टर्म एंड कंडीशन रखते हैं। किसकी सर? वो भी हमारा जो related to business term and condition है, वो सारी टर्म एंड कंडीशन रखते हैं और ये एक डॉक्यूमेंट है। तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि partnership deed is a document which contain all term and condition related to the business. The document is not compulsory, it is an optional one, it may be in a written form और may be in a oral form. ये लिखित में भी हो सकता है और मोरल में भी हो सकता है। चलिए जल्दी से सर आप डीड में सारी बातें लिखेंगे, वो रिटन में हो सकती हैं, वो ओरल में भी हो सकती हैं, आपने बताया किसी भी तरीके से हो सकती हैं। लेकिन अब हमारे दिमाग में ये डाउट आ रहा है कि ठीक है, हम आपकी सारी बात समझ गए कि ये एक डॉक्यूमेंट है जिसमें टर्म एंड कंडीशंस होती हैं, सारी टर्म एंड कंडीशंस को हम लिख के चलते हैं ताकि झगड़ा ना हो। तो ये टर्म एंड कंडीशन होती कैसी हैं, इसी को हम बोलते हैं बच्चों एलिमेंट्स ऑफ डीड। अभी अभी जो हम बोल रहे थे कि टर्म एंड कंडीशन क्या क्या होंगी, किन किन बातों पर, किन किन शर्तों पर हम बिजनेस में एग्री हुए हैं एक दूसरे के साथ चलने के लिए, उन्हीं सारी शर्तों को हम एलिमेंट्स ऑफ डीड बोल देते हैं कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जिनसे मिलकर partnership डीड बनती है। तो सबसे पहला सर एक बात बताओ, हम कल को बारहवीं पास करने के बाद या आगे फर्दर अपने सी ए सी एस करने के बाद या एम बी ए वगैरह करने के बाद या वाटेवर जो भी हमने किया करने के बाद अगर किसी के साथ बिजनेस करने जाएंगे तो ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम तो कल को हमारे साथ भी होगी कि हम जिसके साथ बिजनेस कर रहे हैं हमारा कल को उससे झगड़ा हो सकता है, किसी बात पे कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो भैया उन झगड़ों से, उन कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए हम एक डीड तैयार करेंगे। तो डीड तो एक डॉक्यूमेंट का नाम है, एक कागज के टुकड़े का नाम है जिसपे partnership firm की आप स्टैम्प वगैरह लगा लोगे या सारी चीजें साइन कर लोगे। तो भैया उस कागज के टुकड़े में आप जो जो बातें लिखोगे, जिन जिन शर्तों को, टर्म एंड कंडीशन को लिखोगे, उन्हीं शर्तों को हम बोलते हैं एलिमेंट्स की क्या क्या बातें लिखें हम इसके अंदर, इस कागज के टुकड़े में क्या क्या लिखना है हमें। तो इस कागज के टुकड़े में आपको लिखना है नेम ऑफ बिजनेस, कि बिजनेस का हम नाम लिखेंगे कि हमारे बिजनेस का नाम क्या क्या है। और क्या लिखेंगे सर, ऑब्जेक्टिव लिख देंगे। क्या लिख देंगे हम? ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस, कि बिजनेस करने का क्या क्या ऑब्जेक्टिव है हमारा। और क्या लिख सकते हैं सर, हम ये लिख सकते हैं कि नाम क्या है पार्टनर के, नेम्स ऑफ पार्टनर, जो भी हमने पार्टनर बनाए हैं उन पार्टनर के नाम क्या क्या हैं। सर जी उनके सिग्नेचर भी करा लेना, सर उनका एड्रेस प्रूफ या उनके डॉक्यूमेंट भी ले लेना, पार्टनर्स के एड्रेस प्रूफ या डॉक्यूमेंट, ताकि वो कल को ये तो हम वेरीफाई कर सकें कि ये आदमी जेन्युइन है, सही है, कोई लीगल वीगल केस तो नहीं चल रहा है इन पे। तो सर नाम लिखेंगे, जो दुकान का हमने नाम रखा है, क्या क्या ऑब्जेक्टिव होंगे करने के, जो जो पार्टनर्स हमारे साथ जुड़े हैं उनका एड्रेस, उनके सिग्नेचर, उनके नाम वगैरह लिख के रखेंगे, उनके साइन करा लेंगे। साथ में पार्टनर्स ने क्या क्या कैपिटल कंट्रीब्यूशन किया है, क्या क्या बच्चों, साथ में पार्टनर्स का क्या क्या कैपिटल कंट्रीब्यूशन है। देखो कोई भी आदमी बिजनेस स्टार्ट करेगा तो पैसों की जरूरत होगी ना, बिना पैसों के बिजनेस थोड़ी चलता है। तो हम सर बिजनेस के अंदर जितने भी हम कैपिटल कंट्रीब्यूट करेंगे, मान लो दो पार्टनर हैं ए और बी, ए कितने पैसे लगाएगा, बी कितने पैसे लगाएगा, उसको कैपिटल कंट्रीब्यूशन बोलते हैं। उसके बाद में सर कल को प्रॉफिट होगा तो हम प्रॉफिट को कैसे शेयर करेंगे, ये वाली बात भी पता होनी चाहिए कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या क्या होगा, किस रेशियो में हमें रखना है, तो कितना रखेंगे, क्या इक्वल रखेंगे या कोई और रेशियो रखेंगे, जो भी रेशियो होगा वो लिख के बैठ जाएंगे। इसके साथ में सर और क्या क्या बातें होंगी, सर इसके अलावा हम बात करेंगे कि कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा। देखो जो आपने कैपिटल बिजनेस में लगाई है, मान के चलो अगर आप उस कैपिटल को बिजनेस में नहीं लगाते और बैंक में रख देते तो बैंक से इंटरेस्ट मिलता ना। तो इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर हम जो बिजनेस में पैसा लगाते हैं, बिजनेस से क्या लेना चालू कर देते हैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ होगा, कितना रेट से अलाउ होगा, ये सारी बातें हमें डीड में लिखनी है, तभी माना जाएगा कि डीड में है। इसी तरीके से जिस तरीके से आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल फर्म से मांग रहे हो, ऐसे ही फर्म आपसे बच्चों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेना चालू कर देगी। तो कितना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आप लोगों से चार्ज किया जाएगा, पार्टनर से कितना चार्ज किया जाएगा, क्या उसका रेट होगा, इसके बारे में लिखेंगे। इसके साथ में ढंग से सुनना बच्चों, अगर कोई पार्टनर को हम सैलरी देते हैं तो पार्टनर सैलरी कितनी होगी, ठीक। मान लो किसी पार्टनर को कमीशन देते हैं, पार्टनर्स कमीशन, कमीशन बड़े काम की चीज़ है बच्चों, इससे रिलेटेड काफ़ी ट्रेजेडी है, वो ट्रेजेडी हम आपको भविष्य में बताएंगे कि पार्टनर को अगर कमीशन देना है तो पार्टनर का कमीशन कितना कितना होगा, इस तरीके की बातें यहाँ पर हम लिख के चलेंगे। सर इसके अलावा क्या होगा, इसके अलावा अगर इंटरेस्ट दिया है किसी पार्टनर ने, ऐसे लिखते हैं, ठीक है, interest to partner on loan, जो उसने किसको प्रोवाइड किया है, प्रोवाइड टू फर्म। मान लो किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दे रखा है, कैपिटल तो दे ही रखी है, उसके अलावा भी partnership firms को पैसों की जरूरत हुई तो उसने partnership को कहा लो तुम भी क्या याद रखोगे, हम आपको लोन दे देते हैं, तो उस पर उसको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, इस तरीके की बातें, ठीक है। रूल, अगर मान लो कल को किसी को हमें एडमिट करना है, नया पार्टनर रखना है, तो rule related to admit of partner, ठीक। अगर किसी पार्टनर को हमें एडमिट करना है, कल को नए आदमी को रखना है, तो क्या रूल रहेगा। मान लो किसी को आपको हटाना है, रिटायर करना है, तो रूल क्या रहेगा इसके लिए, इसको क्या लिखेंगे हम, रूल रिगार्डिंग retirement, ठीक बच्चों, ओके। इसी तरीके से कल को बंद कर रहे हैं तो rule regarding dissolution of firm, दुनिया भर की बातें, rule regarding dissolution of firm, short में लिख दिया मैंने बच्चों, ये डिसोल्यूशन ऑफ फर्म है इसलिए मैं डिक्टेट कर रहा हूं। Rule regarding dissolution of firm कि डिसोल्यूशन करेंगे तो किस आधार पे करेंगे, और इसी के तरीके से कोई any other any important conditions, ठीक। आपको लगता हो कुछ और कंडीशन होंगी तो वो सारी शर्तें भी हम यहाँ पे रख के चलेंगे पार्टनर्स के साथ, ठीक है। इनको हम क्या बोल देते हैं, elements of partnership deed. Partnership deed के क्या क्या एलिमेंट होंगे, जितनी भी बातें, जितनी भी शर्तें आपको रखनी है वो सारी बातें, वो सारी शर्तें आप लिख के रखना ताकि कोई लड़ाई झगड़ा वाली बात ना आए। तो इसलिए हम इस तरीके से करके चलते हैं। चलिए बच्चों जी, अब आगे बात करते हैं। सर अभी आपने बात की, क्या बात की कि partnership डीड रिटन हो सकती है, ओरल हो सकती है, partnership डीड कंपलसरी नहीं है, और partnership एक डॉक्यूमेंट है, डीड एक डॉक्यूमेंट है जिसमें हम टर्म एंड कंडीशन लिखते हैं कि ये जो लोग मिलकर इकट्ठे हुए हैं वो किस आधार पे अपना बिजनेस चलाएंगे, ठीक। लेकिन यहाँ पर याद रखना है क्योंकि ये कंपलसरी नहीं है, अभी हमने क्या कहा, ये कंपलसरी नहीं है। मान लो अगर पार्टनर्स ने डीड फ्रेम नहीं की, लेकिन जब कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं तो ओरल डीड में ये दिक्कत आती है, राइटिंग में तो कोई एविडेंस है नहीं हमारे पास, तो अगर राइटिंग में एविडेंस नहीं है तो इस तरीके से हम इस कॉन्फ्लिक्ट्स को कैसे सोल्व करेंगे, तो बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं। तो उन समस्याओं से बचाने के लिए यहाँ पर partnership act nineteen thirty two ने कुछ बातें बोली हैं और उन्होंने कहा है बच्चों, rule regarding rule regarding in absence of deed. ठीक, देखो डीड थी, डीड का मतलब आपने जो टर्म एंड कंडीशन पे आप एग्री हुए थे, अब राइटिंग में थी नहीं, ओरल में थी। अब आपकी होगी झगड़ा, ए कुछ कह रहा है, बी कुछ कह रहा है, तो इसका मतलब जो ओरल डीड थी वो म्यूचुअल कहाँ रही, फिर तो वो वहीं खत्म हो जाएगी। तो अब झगड़ा सुलटाने के लिए हम क्या बोलेंगे कि अगर आपकी डीड एब्सेंट है, डीड नहीं दिखाई देती है partnership बिजनेस में, क्योंकि ये कोई कंपलसरी डॉक्यूमेंट है नहीं, तो अगर ये नहीं है तो कुछ टर्म एंड कंडीशन होंगी तो वो हमें फॉलो करनी पड़ेगी। तो ढंग से सुनना बच्चों, यहाँ पर हम लिख रहे हैं फॉलोइंग टर्म एंड कंडीशंस, ठीक, will be applicable. ठीक, ये टर्म एंड कंडीशन एप्लीकेबल हो जाएंगी। क्या टर्म एंड कंडीशन एप्लीकेबल हो जाएंगी मेरे बेटा जी? अगर डीड नहीं है तो क्या क्या टर्म एंड कंडीशन एप्लीकेबल हो जाएंगी? पहली टर्म एंड कंडीशन ढंग से सुनना बच्चों, no interest on capital, no interest on capital, आपको अपनी कैपिटल पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। या तो आप डीड बना के डीड में लिख दो कितना परसेंट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चाहिए, अगर नहीं लिखोगे तो कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा आपको। साथ में नो इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स भी नहीं होगा मेरे बेटा जी। ध्यान रखेंगे, पहले हमने कहा था डीड में जितना लिखा होगा उतना अलाउ करेंगे, अब डीड में लिखा हुआ नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग हम अलाउ नहीं करेंगे। थर्ड वन, ठीक है जी, no commission, no commission will be allowed to partner. बेटा जी पार्टनर्स को कोई कमीशन अलाउ नहीं होगा, फिर आपको कमीशन नहीं मिलेगा। No salary to partner, partner को बेटा जी कोई भी सैलरी नहीं मिलेगी, कोई कमीशन नहीं मिलेगा, कोई सैलरी नहीं मिलेगी, कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं होगा, कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं होगा बेटा जी। उसके बाद हम बात करते हैं फिफ्थ नंबर पे बच्चों, equal profit sharing ratio, equal profit शेयरिंग रेशियो, यानी कि लाभ में हिस्सा बराबर बराबर। ठीक, यहां पर लॉ ऑफ इक्विटी है, अगर आपने कोई डिसाइड नहीं किया है तो लॉ ऑफ इक्विटी के हिसाब से हम मानेंगे सब हमारे लिए बराबर हैं, तो आपका जो लाभ हानि का हिस्सा होगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा, वो बराबर बराबर ही डिसाइड करेंगे और ये माना जाएगा business run by all partners. ठीक, और ये माना जाएगा, हमने कहा था ना कि बिजनेस कौन चला सकता है, सारे पार्टनर या सबकी सहमति से कोई एक पार्टनर। अब डीड तो है नहीं, तो अब सबने मिलकर किसको सहमति दी है इस बात पे झगड़ा हो सकता है। तो सर जी हम तो ये मान लेंगे कि सारे के सारे लोग चला रहे होंगे बिजनेस। और लास्ट इंपॉर्टेंट बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखनी है मेरे बेटा जी, इसको बोलते हैं interest on partners loan. Interest on partners loan, ठीक, कितना होगा, will be six percent per annum. बेटा जी ध्यान से सुनना, पेपर में ये क्वेश्चन कभी कभी इस तरीके से आ जाता है और पता है क्या बोलता है वहां पे बच्चों, वहां पे बोलता है सिक्स परसेंट और एक ऑप्शन में दे रखा होता है सिक्स परसेंट पर एनम। तो हमारा आंसर कौन से वाला होगा, हम सिक्स परसेंट वाले को टिक नहीं करेंगे आंख मीच के, हम किसको टिक करेंगे, सिक्स परसेंट पर एनम वाले पे हम टिक करेंगे और सिक्स परसेंट पर एनम वाले को हम अपना आंसर मानेंगे बेटा जी। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसका मतलब ये है कि पार्टनर ने, इसका मीन्स ये है बच्चों कि पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है, ठीक, पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है, लिया नहीं है मेरे बेटा। पार्टनर्स ने फर्म को लोन अगर दिया है तो उस पर उसको सिक्स परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट मिलेगा अगर डीड नहीं है। अगर क्या नहीं है मेरे बेटा जी, अगर डीड नहीं है तो सिक्स परसेंट का मिलेगा। सर अब हमें यह कंफ्यूजन हो रहा है थोड़ा सा, और कंफ्यूजन ये हो रहा है कि अगर डीड है तो क्या करेंगे, तो बेटा डीड है अगर अगर डीड हमें दे रखी है क्वेश्चन में तो डीड में जितना बोलेगा उतना देंगे ना। अगर डीड दे रखी है तो डीड में जितना लिखा हुआ होगा उतना देंगे, और अगर डीड नहीं दे रखी, डीड में कुछ नहीं बोला, तो हम बोलेंगे पार्टनर डरने की जरूरत नहीं है, कम से कम छह परसेंट पर एनम तो तुझको इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो ये बातें हो गई हमारी partnership डीड के उन प्रोविजंस के बारे में कि अगर डीड नहीं दे रखी है तो क्या क्या प्रोविजंस एप्लीकेबल होते हैं। ठीक है जी, तो मेरे बेटा जी बात करते हैं आज की क्लास का अपना लास्ट टॉपिक, और इसमें हम बात करेंगे कि क्या क्या इंपॉर्टेंस होती है।
इंपॉर्टेंस ऑफ डीड, ये जो आप partnership डीड बना रहे हो, इस डीड की क्या क्या इंपॉर्टेंस है या क्या क्या बेनिफिट आपको मिल जाते हैं partnership डीड बनाने के। हम डीड बना रहे हैं, partnership डीड हमने क्रिएट की है, तो कोई भी आदमी अपना काम कोई बिना बात थोड़ी बढ़ाता होगा। अगर बिना डीड के काम चल जाता तो भैया क्यों डीड बनाते, क्यों बिना बात की आफत पालते? कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम रही होगी तभी तो बना रहे हैं ना मेरे बेटा जी। तो कुछ तो फायदा मिलता होगा, कुछ तो बेनिफिट होंगे। सर आपने अभी बताया ना डीड रिटन में भी है, ओरल में भी है, लेकिन अगर ओरल में है ना सर तो फिर लपड़ा ये पड़ जाएगा कि आप प्रूव कैसे करोगे कौन सा सच बोल रहा है। ए अपनी बात बोल के कह रहा है जी मैं सही कह रहा हूँ, बी अपनी बात बोल के कह रहा है मैं सही कह रहा हूँ। मान लो मैं एक कॉमन मैन या जज साहब हूँ, अब जज साहब कैसे पता लगाएंगे ए सच कह रहा है बी सच कह रहा है, तो प्रॉब्लम हो जाएगी जी। तो जज साहब बोलेंगे भैया तुम्हारी ओरल वाली जो बातें हैं तुम एक दूसरे से एग्री नहीं करते हो, झगड़ा करते हो, अपना लिख के बना लो, सारी बातों को हवाबाजी में मत रहा करो। तो इसको हम बोलते हैं कि डीड को राइटिंग में रख लो। राइटिंग में रखेंगे, डीड रिटन में होगी या डीड एग्जिस्ट होगी तो क्या क्या फायदे होंगे। तो ये फायदे होंगे। पहला लिख लीजिए बच्चों, क्या क्या फायदे होंगे। सर जी हम एविडेंस में एविडेंस की तरह यूज कर सकते हैं, इसको हम क्या कर सकते हैं, यूज एज एविडेंस। अगर लड़ाई झगड़ा हो जाएगा ना तो ये एविडेंस का काम करेगा सर। सर ये हमारे लिए हेल्पफुल होगा, helpful to avoid conflicts, helpful to avoid conflict. Sir सब चीजें राइटिंग में है तो हमारे पास एविडेंस रहेगा। सर ये कॉन्फ्लिक्ट्स को हटाने में हमारी क्या करेगा, हेल्प करेगा, ठीक। और सर जी हम इसको क्या कर सकते हैं, use in court as evidence, ठीक है, एविडेंस की तरह हम कोर्ट में इसको यूज कर सकते हैं। सर ये फर्स्ट वाला और ये वाला हम एक साथ भी मर्ज करके, हाँ जी आप एक साथ भी मर्ज करके लिख सकते हैं। और साथ में आप एक पॉइंट और लिख लेंगे, helpful in smooth functioning of a business. लिख लें इस बात को, helpful in smooth functioning of business, business की स्मूथ फंक्शनिंग में ये हेल्पफुल रहता है। तो ये कुछ बातें जो हमने आज कवर की हैं, ये हमारा partnership का फंडामेंटल ऑफ partnership का चैप्टर वन का सेकंड लेक्चर था। आप लोगों का बहुत बहुत thank you कि आप लोग हमसे कनेक्ट कर रहे हैं, जुड़ रहे हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट और है कि जो बच्चे आपके जानकार हैं, जो नोन हैं, उन तक हमारी वीडियो शेयर करके जरूर पहुंचा दिया करें ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और जितने भी नीडी लोग हैं, जो लुकिंग फॉरवर्ड है कि उन्हें कोई क्लास मिल जाए, फ्री में क्लासेस मिल जाए, तो उन तक जरूर ये वीडियो पहुंचाएं। और आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालें आपको मिल जाए, क्योंकि इस चैनल पे अब आपको रेगुलर वीडियो मिलेंगी। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे, पहली दोनों क्लासेस में हमने जितने भी कॉन्सेप्ट कवर किए हैं उनमें टेन इयर्स में बोर्ड के क्या क्या क्वेश्चंस आए हुए हैं, ये बात करेंगे हम partnership के चैप्टर फर्स्ट के थर्ड वीडियो में। जब तक के लिए घर रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि सीखते रहेंगे तो जीतते रहेंगे।